इष्ट से चेतन होता व्यक्तित्व और मंत्र से चेतन होता मन, इष्ट वृत्ति से चेतन होती दीक्षा और सेवा से चेतन होता धन। चेतन, चेतन की बात कह रहे हैं THAKUR ji, मतलब क्या कह रहे हैं? इस शरीर की बात कह रहे हैं। एक जगह THAKUR ji बोले हैं कि दुनिया में जितने भी यंत्र बने हैं, आप देख रहे हैं ना आजकल मोबाइल में देखिए इतने मशीन बने हैं, बहुत बहुत चीज बन गए हैं, सब कुछ बन चुका है, लेकिन सबसे बड़ा यंत्र है मनुष्य का यंत्र। मनुष्य का शरीर सबसे बड़ा यंत्र है, उसी ने सब यंत्र को बनाया। तो जो यंत्र सबसे बड़ा है तो उस यंत्र से क्या किया जा सकता है? इसी यंत्र के चेतन होने की बात THAKUR ji कह रहे हैं कि इस यंत्र में बहुत कुछ ये यंत्र कर सकता है, लेकिन चेतन होगा तब ना। चेतन नहीं है यदि मशीन में मुर्चा लगा है, जंग लगा है, चलता नहीं है, कैंची काटती नहीं है, तो वो कैंची बेकार है, चाकू बेकार है, चूल्हा बेकार है। जब चलेगा नहीं तो किस काम का। तो कहना है कि इस यंत्र को, इस यंत्र को चलाने के लिए THAKUR ji यहां बैठे हैं, और कुछ करने के लिए नहीं बैठे हैं कि ये जो दुनिया में सब यंत्र घूम रहे हैं चलते फिरते, इनको कैसे चलाया जाएगा, उसके मैकेनिक हैं। THAKUR रिपेयर द मैन, इसीलिए बोलते हैं THAKUR ji को कि THAKUR repair the man just like a motor car. THAKUR मनुष्य को रिपेयर करते हैं, उसमें तेल डालते हैं और उसको चलाने की बात कह रहे हैं। तब इसमें से सब कुछ निकलेगा जो आप चाहते हैं इस मशीन से। तो इसमें THAKUR ji का तो कोई काम ही नहीं हुआ। THAKUR ji ने तो कुछ, अ, वो बोला ही नहीं कि हम आओ हम आशीर्वाद दे देंगे। कैसे आशीर्वाद दे देंगे? कोई चाकू काटने लगेगा? THAKUR ji हमें चाकू रख के रख दे कैंची, THAKUR ji आप आशीर्वाद दीजिए कैंची से कल से कपड़ा काटने लगेंगे। THAKUR ji ऐसे थोड़े होता है। उसको जो इसका नियम है उस कैंची को जाके उसको तेज धार देना पड़ेगा। तो जो जहां धार दिया जाएगा, धार दिया जाएगा तो कैंची काटने लगेगा, चाकू को धार दिया जाएगा काटने लगेगा। तो आदमी के बुद्धि को भी धार दिया जाएगा तो वो भी करने लगेगा ना, काटने लगेगा। तो आदमी को बुद्धि को धार देते हैं THAKUR ji, इसीलिए बोल रहे हैं इष्ट से चेतन होता व्यक्तित्व। और जब हम इष्ट को पकड़े ही नहीं है तो चेतन क्या होगा? कुछ होगा? जो धार देना है उनके पास हम गए ही नहीं, खाली बैठे हैं, फूल माला अक्षत लेके सब कुछ हो, हो जाए हो जाए। अरे कैसे हो जाएगा भाई, इससे कुछ नहीं होगा। THAKUR ji बोले कि ये जो जितना हम लोग ये फूल, माला, अच्छत, ये सब क्या है? ये सब खाली अनुष्ठान है। अनुष्ठान माने जानती हैं, इससे भगवान नहीं मिलेंगे। खाना खाने जाएँगे, कैंडल डिनर, माहौल बनाया जाता है। दारूबाज वो भी माहौल बनाता है। आदमी बर्थडे करता है, माहौल बनाता है। एक माहौल बनाता है। हम लोग चाय भी सवेरे पीते हैं तो यार यहाँ आज पिएंगे, यहाँ बैठेंगे, सालों लोढ़ेंगे थोड़ा सा, तब चाय धीरे धीरे पिए, माहौल बनाता है। तो इसका मतलब ये माहौल बनाने हैं, बस और कुछ नहीं है। अनुष्ठान का मतलब है माहौल बनाना, चाहे हम नारियल फोड़ लें, चाहे तिलक लगा लें, चाहे अगरबत्ती जला लें, दसांग जला लें, ये खाली केवल माहौल बनाने के लिए है। इससे भगवान की प्राप्ति नहीं होनी है। इसीलिए ठाकुर बोलते हैं कि समय गवाया पथ खोजन में, अनुष्ठान का आडंबर, अनुष्ठान ही पाया हमने, पथ गया चूल्हे भाड़। तो इसलिए THAKUR ji कह रहे हैं कि भैया आओ, कान में तेल डालो, नाक में तेल डालो, आंख में अंजन, दांत में मंजन, नित कर नित कर नित कर, और दांत में अंगुली और नाक में उंगली मत कर मत कर मत कर। THAKUR ji की ये भी एक वाणी है, ये वाली नहीं कि आदमी नाक में और मुंह में उंगली करके और हाथ नहीं धोता है तो बहुत से कीटाणु उसके शरीर में वैसे आ जाते हैं।
बनाता है।
हाँ <laughs> सही बात।
हम देखे हैं बहुत।
तो THAKUR ji, तो THAKUR ji जो है सदाचार के नियम का पालन करने को इसीलिए बोल रहे हैं। तो ये शरीर में जो हम इष्ट की बात किए ना, तो हमारे इष्ट कौन हुए? THAKUR ji हुए। तो THAKUR ji जो बात बोले हैं वही तेल डालना है और वही जो है घसना माजना है। तीन चीज बोले THAKUR ji, यजन, याजन, इष्टवृत्ति, यही तीन चीज है। और यजन में ही आपका स्वस्थनी और सदाचार तो यजन में ही आ जाता है। हम नाम ध्यान करते हैं, वो नाम ध्यान भी यजन में ही है। स्वस्थनी की सारी बातें यजन में ही है, क्योंकि शरीर को स्वस्थ रखना है, शरीर को कसर ये। हाँ, अब एक बात बता दें, ये शरीर क्या है? शरीर जो यंत्र है ना, इसलिए THAKUR ji बोलते हैं कि इस शरीर को सही रखना है, इस शरीर को निरोग रखना है। इस शरीर को निरोग रखने के लिए जो जो करना है वो करना है। इसमें खान पान का विशेष ध्यान देना है, भाई जहर नहीं खाना है, दारू नहीं पीना है। तो THAKUR ji ने ये बोला, ऐसी बात नहीं, THAKUR ji बोले कि, अ, हम जो है एक बार मछली खाते खाए, दो मछली खाते थे, तो जब हम ध्यान करते थे तो मेरा ध्यान लगता नहीं था, बीच से ब्रेक हो जाता था, तो मछली खाना मैंने छोड़ दिया। तो जब ध्यान करने लगे तो वो जो है फिर ध्यान हमारा बीच से टूटता नहीं था, ब्रेक नहीं होता था। इसलिए THAKUR ji ने, THAKUR ji जो जो किए हैं तब बताए हैं आपको, सब करके भी बताए हैं कि देखो क्या क्या होता है। तो आदमी कहेगा नहीं THAKUR ji मांस मछली, अ, मना किए हैं, मना किए हैं इसलिए कि आप जब नाम ध्यान करेंगे, जब THAKUR ji गुरु जी की पूजा करेंगे तो पूजा में आपका मन नहीं लगेगा। आप प्याज लहसुन खाएँगे तो प्याज लहसुन खाने के बहुत आदमी कहता है कि नहीं उससे बहुत सा रोग ठीक होता है। हाँ ठीक होता है, दस परसेंट ठीक होता है और सत्तर परसेंट नुकसान होता है। ये थोड़ी नहीं ठीक होता, ठीक होगा, नुकसान क्या होगा? उसमें बहुत तगड़ा टॉक्सिन है प्याज में। आप यहाँ काटते हैं तो वहाँ जो लोग बैठे हैं उनके आँख से आँसू आता है, तो कुछ है ना भाई, तब ना यहाँ से कुछ जा रहा है, आँख में लग रहा है वो। तो जब लग रहा है वो आँख वहाँ पे दर्द कर रहा है। तो जब हम उसको खा लेते हैं पेट में, तो पेट में कितनी गर्मी रहती है, वो पेट को गर्म किए रहेगा। और जब पेट को गर्म किए रहेगा तो हम जो है कोई काम में मन नहीं लगेगा। फिर हमारा ब्रेन खाने के ऊपर डिपेंड करता है, जैसा खाओगे अन्न वैसा हो जाएगा मन। तो इसीलिए व्रत करते हैं हम लोग कि कम से कम पूर्णिमा को व्रत रहिए। THAKUR ji बोले हैं पूर्णिमा को व्रत और एकादशी को, अमावस्या को, और आपके नारी नीति में बोले हैं कि व्रत और नियम को तोड़ो नहीं, बल्कि ये क्यों किया जाता है पहले जानिए तब इसको छोड़िए। पूर्णिमा को क्यों व्रत करने को बोले हैं? पूर्णिमा को यदि व्रत का मतलब थोड़ा कम खाना, यदि पूर्णिमा को आप व्रत नहीं रहेंगे और खाना खाएँगे तो आपको अपच की शिकायत रहेगी। अब क्यों रहेगी? साइंस और अध्यात्म दोनों चल रहा है। साइंस कहता है कि पूर्णिमा के दिन ज्वार भाटा आता है, समुंदर का पानी ऊपर आ जाता है। तो आप सिप जितने होते हैं समुंदर में जहाज बड़े-बड़े, वो जहाज खड़े रहते हैं बहुत दूर, क्योंकि पानी ब-, नीचे किनारे नहीं आते हैं, वो आ नहीं सकते हैं, पानी नीचे रहता है। और पूर्णिमा के दिन वो ना पानी बहुत देखते हैं मुंबई में, जहाँ पानी नहीं रहता था पूर्णिमा में एकदम ऊपर तक पानी आ जाता था, भर जाता था, मतलब बीस तीस चालीस फीट बढ़ जाता है पानी। अब जहाज बड़े बड़े आके बंदरगाह पे उसी दिन लग जाते हैं सारे सामान लाके। तो जब समुंदर का पानी ऊपर आ सकता है तो हमारे शरीर में अस्सी परसेंट पानी ही है। तो पूर्णिमा के दिन ये पानी हमारे शरीर का भी ऊपर आ जाता है। तो यहाँ तक तो भरा है, उसके बाद हम ठूस लिए तो यहाँ तक हो गए, तो अब अपच हो रहा है। तो हम तो कुछ खाए नहीं भाई, आज अपच कहाँ हो रहा है? आपको पता नहीं कि उस दिन पूर्णिमा था।
तो पूर्णिमा को ये THAKUR ji बोल रहे हैं कि ये ऋषि महर्षि साइंटिस्ट थे ना भाई, हम लोग इनकी बातों को नकार देते हैं, हम बहुत पढ़ लिए हैं, हम तो मोबाइल में देखेंगे कि मोबाइल में क्या लिखा है। नहीं, उस दिन यदि थोड़ा कम खाएँगे, नहीं भी खाएँगे तो चलेगा। इसलिए व्रत रखने के लिए बोला गया है कि पूर्णिमा के दिन व्रत रहेंगे तो आपका शरीर उस दिन अपच की शिकायत नहीं होगी, सही रहेगा। तो THAKUR ji हर छोटी-छोटी बातों को हम लोगों को करने को बोले हैं। आज जब हम करते हैं तो जब करते हैं तो ये शरीर हमारा चलता है। तो जब शरीर चलेगा, जब देखिए पेट सही रहेगा ना, बोलते हैं ना कि पेट सही रहेगा तो हमारा ब्रेन भी सही रहेगा। तो पेट में ये नहीं है कि हम बहुत नहीं खाएँगे तो मर जाएँगे, मरेंगे नहीं, कम खाएँगे तभी जिंदा रहेंगे। आजकल कम खाना ही ठीक है, जितना कम खाएँगे उतने स्वस्थ रहेंगे और फुर्तीले रहेंगे। फुर्तीले रहेंगे तो ब्रेन काम करेगा, सोचेगा, सब कुछ करेगा। यानी बैलेंस की बात THAKUR ji बोले हैं। बैलेंस, बैलेंस नहीं है इसलिए हमारा सब कुछ गड़बड़ है। हमारे शरीर का आयरन बैलेंस नहीं है तो हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं, आयरन की कमी हो गई आपको, जाइए, अब वो टैबलेट लिखेगा, यानी बैलेंस नहीं हुआ। तो, अ, सोडियम की कमी हो गई आपको, खून की कमी हो गई, तो ये शरीर का बैलेंस गड़बड़ा गया। तो बैलेंस करना है तो डॉक्टर बैलेंस करता है। तो भैया सबसे जरूरी है इष्ट से चेतन होता व्यक्तित्व, पहली लाइन आई है, इष्ट से चेतन होता व्यक्तित्व। तो व्यक्तित्व बैलेंस नहीं होगा, ये व्यक्तित्व को भी बैलेंस करने के लिए कौन डॉक्टर आएगा? THAKUR ji डॉक्टर हैं। वो बोलते हैं कि तो जो तो मुंह से जो हमारे गंदा बात निकलता है, जो क्रोध होता है, जो हम किसी को श्राप दे देते हैं, किसी से लड़ जाते हैं, ये सब जो है दिमाग में कपटता की भावना आ गई, ईर्ष्या की भावना आ गई, ये बैलेंस नहीं है हमारा, ये बैलेंस नहीं है, व्यवहार बैलेंस नहीं है। इसको भी बैलेंस करना है। आयरन की कमी होगी, डॉक्टर के यहाँ चले गए, आइए जो गड़बड़, गड़बड़ काम कर रहे हैं इसको कौन बैलेंस करेगा? ये करेंगे। इसीलिए इनकी दीक्षा लेकर के यजन याजन इष्टवृत्ति जब आदमी करता है, नाम ध्यान करता है, इष्टवृत्ति करता है, सुबह शाम प्रेयर करता है, तो ये बैलेंस होता है। हमारा बोलना, हमारा चलना, हमारा सेवा करना, हमारा उठना, हमारा बैठना, ये आयरन है, ये सोडियम है, मैग्नीशियम है, जो जो शरीर में तत्व की कमी होती है वो THAKUR ji इस बिहेवियर को बैलेंस कर देते हैं। तो जो बैलेंस करते हैं ना, तब प्यार इंस्टॉल होता है। जैसे ऐप आप डाउनलोड करते हैं मोबाइल में धीरे धीरे, तो देखते हैं ना दो मिनट में वो ऐप डाउनलोड होगा। तो THAKUR ji को जब वैसे करेंगे तो एक महीना, दो महीना, चार महीना, साल भर, जैसे जिस तरह से आप करेंगे ज़्यादा टाइम देंगे, नाम ध्यान रोज करेंगे, बढ़िया से करेंगे तो आप बैलेंस हो जाएंगे। एक, एक आदमी बैलेंस हो जाएगा। बैलेंस यानी उसका चलना, उसका फिरना, उसका बोलना, उसका व्यवहार करना, ये सब कुछ बैलेंस हो जाएगा। किसी से बोलेगा तो अच्छा लगेगा, लोग उसको देख के कहेंगे बहुत अच्छा आदमी जा रहा है। तो ये बैलेंस जब हो जाएगा, तो बैलेंस हो जाएगा तो क्या होगा? प्यार इंस्टॉल हो गया आपका, आपके अंदर प्यार इंस्टॉल हो गया। कोई आपको गाली भी दे देगा तो बोलेंगे तो भैया तो गाली तेरी हम लिए नहीं, तू अपने पास रख ले, हम लेंगे तब ना, हम ले लेते हैं इसलिए लगती है। आपने कोई सामान दिया और हमने उसको नहीं लिया तो आप क्या करेंगे? आप अपने पास रख लेंगे। तो आपने गाली दिया, हम बोल दिया आपकी गाली हम रखे नहीं, तो आप रख लीजिए अपना गाली। तो बैलेंस हुआ। तो जब प्यार बैलेंस हो गया तो अब कैसे पता चलेगा कि हमारे अंदर लव बैलेंस हो गया, L O V love balance हो गया। पता चलेगा हमारा आपका कैरेक्टर स्ट्रांग हो जाएगा, आपका चरित्र बढ़िया हो जाएगा, आपका बुद्धि बढ़िया हो जाएगा, आपका इंटेलिजेंस, आपका काम करने की प्रणाली, सिस्टम बहुत अच्छा हो जाएगा। वन तो आइडियल आपके अंदर घुस जाएंगे। आइडियल आदर्श जो हमारे आइडियल हैं गुरुजी, तो गुरुजी घुस जाएंगे तो क्या होगा? शरीर हमारा कैसे पता चलेगा कि हम THAKUR ji से युक्त हैं, THAKUR ji की तरह से हैं, THAKUR ji का वो ठाकुरत्व तो जागृत हो जाना। यानी when ideal is awake in the man, he is active, agile, inquisitive, tactful and alert. In one words all the faculties are bloom and glow. कोई भी काम मिलेगा आपको, कितना जल्दी आप कर लेते हैं, कैसे आप सिचुएशन को संभाल के करते हैं और कैसे उसको सबको प्रेम से बुला करके और मन माफिक, जैसे हम लोग उत्सव होता है देखिए कैसे हो जाता है सब, एक पैसा नहीं रहता है, लेकिन गुरु लग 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 हो, हो गया सब। वैसे आपका सारा काम कैसे आप बैलेंस पूर्वक कर रहे हैं, तो समझिए कि हाँ हम लोग THAKUR ji हमारे अंदर जागृत हो गए हैं और हो रहे हैं। तो यही हम लोगों को करना है, शरीर में तेल, तेल डाल देना इस इंजन में और इसको घस माज करके सही रखना है कि हमारे अंदर प्यार इंस्टॉल रहे और THAKUR ji हमारे अंदर जागृत रहें। तो इसीलिए THAKUR ji कहे हैं कि थाकबे यदि इष्ट चलन, थाकबे यदि इष्ट चलन, राखबे ना तोर दुर्गति, दुर्गति सब दुर्ग होवे आन बेजय उन्नति। यानी इष्ट के चलन पे जब आप चलेंगे तो कोई भी आपत्ति विपत्ति आपके पास नहीं आएगी, वो आपत्ति विपत्ति आपसे टकरा करके वापस चली जाएगी। कल मेरी श्रीमती जी ने बोला वो नाली जाम हो गया है जो बेसिन का है, ऐसे उसका पाइप है बहुत दिन से, अब पानी नहीं जा रहा है, क्या होगा? तो ड्रेनेक्स लाइए, ड्रेनेक्स डाला गया, उसमें पढ़ ओढ़ के कि एक कप पानी, नियम है ना भाई उसका भी, तो डाला गया तो पानी भाग गया, मतलब जाम खुल गया। गुरुजी इतना ही काम करते हैं। गुरुजी ये थोड़े कि गुरुजी आ गए तो आप बहुत सिकंदर हो गए, महान हो गए, मोदी हो गए, कुछ नहीं होंगे। हमारे जीवन में जो ग्रह नक्षत्र ने हमारे उस नाली को जाम कर रखा है, जहां से आशीर्वाद नहीं आ रहा है आगे बढ़ने का, गुरुजी को करके वही ड्रेनेक्स है, जब उस नाली में घुस जाएंगे तो सब सब राहु केतु शनिचर सब खत्म हो जाएगा। ये नहीं पंडित जी कहें यहाँ जाके चढ़ा दो भैया, दिया जला दो, यहाँ ही कर दो, यहाँ ही, कुछ नहीं करना है, फालतू नहीं। तीन काम, यजन याजन इष्टवृत्ति, कर ले काटे महावृत्ति। THAKUR ji सबका कल्याण करें। जय।